नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs Program में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। और छत्तीसगढ़ का current affairs लेकर मैं आ चुका हूं। लास्ट वीडियो में मुझे याद है कि मैंने आपको फोर्टीन्थ अक्टूबर, चौदह अक्टूबर तक के current affairs का क्या करा दिया था, एनालिसिस करा दिया था। और इस वीडियो में क्या करेंगे, पंद्रह अक्टूबर से लेकर अट्ठाईस अक्टूबर तक के current affairs को अपन एनालाइज कर लेंगे और बिना टाइम को क्या करें, वेस्ट करें। तो सीधा सीधा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ गया क्या, खाली स्लाइड। अब खाली स्लाइड में क्या करते हैं, तो साहित्यकार। तो चलो आज मैं क्या करता हूँ, आपको एक कहानी सुनाता हूँ। और ये जो कहानी है ना, इसकी विडंबना है कि इक्कीसवीं सदी जो है, तो आज की जो कहानी है उसकी विडंबना है कि इकतीसवीं सदी में जो घोंसला और गुढ़ी ये सब क्या हो गया, सुनना सुना हो गया। तो कहानी जो है आज की, उसमें विडंबना यह है कि इक्कीसवीं सदी में क्या हुआ, घोंसला और गुढ़ी दोनों का हो गए, सुनना हो गए। चलिए भाई अब क्या करते हैं, जोड़ते हैं। तो कहानी तो है, कहानी से जुनून और अन्य कहानियां। तो एक रचना जुनून और अन्य कहानियां, दूसरी रचना विडंबना, तीसरी इक्कीसवीं सदी में भी, चौथी रचना घोंसला और पांचवी रचना गुढ़ी अब सुनना हो गए। तो पांच रचना हो गई, कहानी से जुनून और अन्य कहानियां, ठीक है। उसके बाद इक्कीसवीं सदी में क्या है, इक्कीसवीं सदी में भी विडंबना तो विडंबना, घोंसला तो घोंसला एक रचना, और गुड़ी से क्या है, गुड़ी अब का हो गए, सुनना हो गए। ये तो रचना याद हो गई। अब रचनाकार कौन है, तो ध्यान रखना डॉक्टर शैल चंद्रा। ऐसा उटपुटांग मत कर देना कि रचना उचना सब याद है, रचनाकार गायब। तो रचना तो ठीक है, याद हो जाएगा पांच ठो। डॉक्टर शैल चंद्रा कौन है, तो रचनाकार है। समझ में आ गया ना, ध्यान आपको रखना है। तो साहित्यकार डॉक्टर शैल चंद्रा, उनके पांच रचनाएं। इसमें गुड़ी अब सुनना होगा, ध्यान रखना, ये छत्तीसगढ़ी भाषा में, गुड़ी अब सुनना होगा ये कौन सी भाषा में है, छत्तीसगढ़ी। नाम सुन के ही क्या है आप लोग बहुत ईजिली समझ पा रहे होंगे। चलिए तो बिना टाइम को वेस्ट करके क्या करते हैं, तो लास्ट वीडियो के जो क्वेश्चंस थे उसको एक बार देख लेते हैं। आरटीआई के माध्यम से ऑनलाइन जानकारी प्राप्त करने के मामले में छत्तीसगढ़ का स्थान अब कौन सा है, तो छठवां है देश में। ठीक है भाई। नेक्स्ट क्या है, स्वामी आत्मानंद मेधावी छात्र प्रोत्साहन योजना जिसके अंतर्गत हेलीकॉप्टर में घुमाए थे, तो कितने छात्र छात्राओं ने हेलीकॉप्टर राइड की थी, 119 ने की थी। ठीक है, चलिए अब कोयला खनन से प्राप्त राजस्व में उत्तरोत्तर वृद्धि हुई है, तो कितने करोड़ का राजस्व की प्राप्ति हुई है, तो 7217 इसको देखे थे लास्ट वीडियो में। और उसके बाद फाइनली लास्ट क्वेश्चन क्या था, गुजरात में आयोजित नेशनल गेम्स में छत्तीसगढ़ जो है उसको कुल कितने पदक मिले थे, 13 पदक मिले थे। चलिए अब स्टार्ट करते हैं, आ जाते हैं इस जो अपने टाइमलाइन 15 से लेकर 28 तक के पहले न्यूज़ पर। तो सबसे पहला अपन को ध्यान रखना है कि हुआ क्या है, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने इनका जो निवास कार्यालय है, मतलब निवास में जो कार्यालय है वहाँ से वर्चुअल शुरुआत की है। किसकी किसकी की है, तो ध्यान रखना 10 नए राजस्व अनुविभाग, मतलब 10 सब डिविजन्स की, और कितने नए तहसील, 25 नए तहसील्स की। तो 10 सब डिवीजन 25 नए तहसील की शुरुआत की है। कब की है, तो ध्यान रखना 17 अक्टूबर 2022 ये डेट था। ठीक है, ये न्यूज़ सुनने में बहुत अच्छा है, बट अपने आप में कहोगे तो इसका इंपॉर्टेंस तो मैं आपको बता दूं, इतना सारा तहसील लगातार बन रहा है कि डेट वाइज आपको पूछेगा ना तो सब फंस जाएंगे, क्वेश्चन गलत होके आएगा, मैक्सिमम लोग का क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्लियर है? तो ये जानकारी के लिए बहुत अच्छा है, बट मेरे को नहीं लगता कि सीधा सीधा एग्जाम में पूछ देगा। हाँ, इतना ज़रूर पूछ सकता है आपसे कि छत्तीसगढ़ में अभी कुल अनुविभागों की संख्या कितनी है, तो ये 108 है। अगर कोई ना बने तो, अगर कोई नया ना बने तो, तो छत्तीसगढ़ में कुल अनुविभाग सब डिविजन्स जो है उसकी संख्या 108, 108 है। नाम दिया हुआ है, मुझे नहीं लगता कि नाम आपके रटने से फ़ायदा होगा। नाम रटोगे तो मुझे नहीं लगता कि ऐसा पूछेगा निम्न में से किसी नया अनुविभाग बनाया गया, ऐसा क्वेश्चन नहीं देखा हूँ आज तक मैं पीएससी में <coughs> तो मुझे नहीं लगता कि बनाया गया होगा। बीच में बहुत खांसी आएगा ना, बता रहा हूँ, तबीयत ठीक नहीं है, भयंकर खांसी आ रहा है, तो ऐसा हो सकता है खांसी अटैक हो जाए शुरू में। चलो अब 25 नया तहसील बना तो तहसील की संख्या कितनी हो गई है, अब हो गई है 227। तो ध्यान रखना 10 नए अनुविभाग बने हैं, कुल हो गए 98, सॉरी 108। ठीक है, 10 नए बने कितने हो गए 108, और उसके बाद 25 नए तहसील बने हैं तो कितने हो गए 227। अब तहसील ध्यान रखना छत्तीसगढ़ में कुल तहसील कितने बनेंगे 235।
तो कुल बन के मैक्सिमम 235 होंगे, 227 हो चुके हैं, मतलब जान लो कि 8 और बनेगा बनेगा बनेगा, तो 235 तहसील बनेगा छत्तीसगढ़ में, 227 हो चुका है। क्लियर है। न्यूज़ के इंपॉर्टेंस की बात करूं तो जानकारी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। नया तहसील बन रहा है, नया ये बन रहा है, क्या बोलते हैं, अनुविभाग सब डिवीजन बन रहा है। अनुविभाग की संख्या जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, पूछ सकता है छत्तीसगढ़ में अभी राजस्व अनुविभाग कितने हैं, रेवेन्यू सब डिविजन्स संख्या 108। तहसीलों की संख्या मान के चलो आपके एग्जाम होते तक तहसीलों की संख्या में बदलाव हो ही जाएगा, 100% गारंटी है। क्यों? रोजेस नवा तहसील बन रहा है जी, कैसे करोगे? <coughs> सॉरी, चलो अगले न्यूज़ पर आते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर अपन देखें तो। तो नीति आयोग के द्वारा जारी की गई है रिपोर्ट, बेसिकली डेल्टा रैंकिंग, और उसमें नारायणपुर जिला जो है वो आया है टॉप 5 आकांक्षी जिलों में। तो दो चार चीज़ों को मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले ध्यान रखना, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम आकांक्षी जिला कार्यक्रम वर्ष 2018, 2018 में किसके द्वारा, नीति आयोग के द्वारा स्टार्ट किया गया। तो नीति आयोग इस समय बोला था 2018 में कि भारत में 112 आकांक्षी जिले हैं, या ऐसे जिले हैं या ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा बैकवर्ड है, मोस्ट बैकवर्ड है। क्लियर है। और बैकवर्ड इतने हैं कि इनमें जो सामाजिक आर्थिक संकेतक हैं, जैसे सोशियो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स जिनको कहते हैं, उदाहरण के लिए एजुकेशन ले लीजिए, शिक्षा, स्वास्थ्य या हेल्थ, इन सब में बहुत ज़्यादा सुधार का ज़रूरत है, ताकि एज अ होल पूरे इंडिया में, पूरे भारत में जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, मानव विकास सूचकांक है, वो क्या हो सके और बेहतर हो सके। क्लियर है। इसी उद्देश्य के साथ एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स प्रोग्राम जो है, आकांक्षी जिला कार्यक्रम, उसको नीति आयोग ने 2018 में स्टार्ट किया। ठीक है। नीति आयोग का कहना था कि भारत में आकांक्षी जिलों की संख्या कितनी, 112। लेकिन अब इंडियन गवर्नमेंट के अलग-अलग रिपोर्ट को देखोगे तो कहीं जगह पर 112 मिलता है, कहीं पर 115 मिलता है, कहीं पर 117 मिलता है, और सब गवर्नमेंट का डेटा है ना, ना 112 गलत बोल सकते हो, ना 15 बोल सकते हो, ना 17 बोल सकते हो। क्लियर है? तो सब सही है। अब मेरे को पूछोगे सर आप किसको सही मानना है, एग्जाम में पूछेगा तो 112 को मान लेना। 112 को इसलिए मान लेना क्योंकि ये तो नीति आयोग के वेबसाइट में 112 दिया है। नीति आयोग का जो वेबसाइट है ना उसमें सर्च करना आकांक्षी जिला कार्यक्रम, उसमें 112 लिखा हुआ है। ठीक है, हालांकि 115 भी गवर्नमेंट का ही है, 117 भी गवर्नमेंट का है, तो सब सही है सब गलत है। ठीक, तो मुद्दे की बात ये नहीं कि भारत में कितने आकांक्षी जिले हैं, वो तो छोड़ दो आप। अभी जो रिपोर्ट आया है ना, तो उसमें डीपीआरसीजी जो है अपना डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक अफेयर्स वाला, पब्लिक रिलेशंस, वो ये बता रहा है कि 112 आकांक्षी जिलों में से ये रैंकिंग दी गई है।
कितने में से? 112 आकांक्षी जिले या एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स में ये रैंकिंग दी गई है। अब समझते जाना अच्छे से, बेसिकली है क्या, ये जो रैंकिंग अपन देख रहे हैं ये है अगस्त 2022 का महीना का रैंकिंग, अगस्त 2022 का डेल्टा रैंकिंग। और ये जो रैंकिंग है ना, इस रैंकिंग में ओवरऑल परफॉर्मेंस वाला जो कैटेगरी है, श्रेणी है, उसमें नारायणपुर फिफ्थ रैंक पर है। कितने स्थान पर है? फिफ्थ स्थान पर नारायणपुर ओवरऑल परफॉर्मेंस में। स्वास्थ्य और पोषण, हेल्थ और न्यूट्रिशन वाला जो श्रेणी या कैटेगरी है उसमें इसका स्थान है सेकंड या दूसरा। और शिक्षा की अगर बात करें तो इसका है फोर्थ। समझ में आया? तो सबसे पहले अपन क्या देखें, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स प्रोग्राम कौन चलाता है? नीति आयोग। कब से चलाता है? 2018 से। नीति आयोग ने क्या बोला था? भारत के 112 ऐसे अति पिछड़े जिले हैं जिनमें सुधार की जरूरत है। ठीक है भाई, हमारा जो डीपीआर है वो भी बोल रहा है कि 112 में से रैंकिंग आया है इस बार। हालांकि इंडियन गवर्नमेंट के डेटा में 115 भी दिखता है और 117 भी आकांक्षी जिला एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स दिखता है। ठीक है, अब हमने क्या देखा, रैंकिंग क्या बता रहा है, तो अगस्त 2022 का डेल्टा रैंकिंग है। डेल्टा रैंकिंग में ओवरऑल परफॉर्मेंस का जो कैटेगरी है, श्रेणी है, उसमें नारायणपुर जो है छत्तीसगढ़ का वो फिफ्थ रैंक पर है। हेल्थ और न्यूट्रिशन, स्वास्थ्य पोषण वाला जो कैटेगरी है उसमें सेकंड, और शिक्षा की कैटेगरी में इसका रैंकिंग जो है वो है फोर्थ। अब जो क्वेश्चन पीएससी में हमारे यहाँ पूछा गया है उससे, इससे, इस टॉपिक से, वो है बेसिकली छत्तीसगढ़ में एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की संख्या। तो कितनी थी? 10। अब ये 10 में से कौन है? तो 7 तो हो गए बस्तर संभाग के, कांकेर, कोंडागांव, बस्तर, नारायणपुर, बीजापुर, दंतेवाड़ा, सुकमा, ये हो गए पांच, सॉरी सात। 3 एक्स्ट्रा याद रखना है आपको, एक है महासमुंद, फिर है राजनांदगांव, और उसके बाद एक और याद रखना है कोरबा। तो बस्तर संभाग के 7 जिले और 3 कौन से, तो एक है Raipur संभाग से महासमुंद, एक है Durg संभाग से राजनांदगांव और एक है क्या बिलासपुर संभाग से कोरबा। हो गए 7 और 3 कुल 10। तो क्वेश्चन यही पूछा था, छत्तीसगढ़ में एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स, आकांक्षी जिलों की संख्या, नंबर्स कितना है, आंसर क्या लिया था 10। अब कुछ लोग बोलोगे कि सर राजनांदगांव जो है अब ये टूट चुका है 2 और जिलों में, मतलब राजनांदगांव तो है, साथ में ऊपर देखोगे तो खैरागढ़ बन गया, नीचे देखोगे मोहला मानपुर अंबागढ़ चौकी जो है वो सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बन गया। तो अब ये संख्या जो है 10 से बढ़कर हो जानी चाहिए 12, ये आपका हो गया। कुछ हद तक आप सही भी हो, क्यों सही हो कि सही में ऐसा होना चाहिए, बट प्रैक्टिकली क्या ऐसा होगा, या हो सकता है कि राजनांदगांव से टूटा हुआ खैरागढ़ जो है एस्पिरेशनल में ना आए, हो सकता है। क्लियर है? तो ये जो कंप्लीट डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है ये हमको मोस्ट प्रोबेबली पता चलने वाला है किस में, तो अपने नेक्स्ट इकोनॉमिक सर्वे में। तो अभी के लिए, अभी के लिए इस एग्जाम, मतलब अभी जो प्री होगा उसके लिए आप एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स छत्तीसगढ़ में आकांक्षी जिला कितना लगा के आना, 10 लगा के आना, क्योंकि इस साल के इकोनॉमिक सर्वे में 10 दिया है तो आपको दावा आपत्ति करते बनेगा।
समझ में आया कि नहीं आया? तो दावा आपत्ति कर पाओगे, इस बार के इकोनॉमिक सर्वे में 10 दिया हुआ है। क्लियर? तो अभी हमारे यहाँ 10 हैं, बट प्रैक्टिकली मान के चलो इस संख्या में 100% बदलाव होगा और ये जो बदलाव है आपको नेक्स्ट इकोनॉमिक सर्वे में पक्के से देखने को मिल जाएगा। क्लियर है? अब एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें क्वेश्चंस तो ध्यान रखना प्री से यहाँ पर क्या बन सकता है। पहला क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स कितने हैं? 10 हैं। और उसके बाद ये जो प्रोग्राम है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स प्रोग्राम या आकांक्षी जिला कार्यक्रम, इसको मेंस में आप 30 वर्ड्स में पेपर नंबर 5 में एक्सपेक्ट कर सकते हो एक क्वेश्चन सीधा सीधा। Current affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से कहोगे तो अगस्त 2022 के रैंकिंग को सीधा सीधा पूछ सकता है कि इस कैटेगरी मतलब ओवरऑल परफॉर्मेंस कैटेगरी जो है उसमें नारायणपुर का क्या रैंकिंग रहा था, तो फिफ्थ लगा के आना। स्वास्थ्य पोषण पूछेगा सेकंड लगा के आना, शिक्षा पूछेगा तो फोर्थ लगा के आना। क्लियर? तो इतने सारे स्टैटिक और डायनेमिक क्वेश्चंस जो है वो इस स्लाइड से बन सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आ जाते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड पर। अब देखते हैं छत्तीसगढ़ को यहाँ क्या हुआ है भाई, तो अवार्ड मिला है। क्या अवार्ड मिला है? तो नेशनल अवार्ड, राष्ट्रीय पुरस्कार। तो समझते जाइएगा, बेसिकली 19 और 20 अक्टूबर 2022 को जो केरल राज्य है हमारा, वहां पर एक ठो जगह है जिसका नाम है कोच्चि। समझ में आया? वहां पर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है उसका 8th रिव्यू कॉन्फ्रेंस हुआ, 8वां रिव्यू का राष्ट्रीय अधिवेशन हुआ। किसका? प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है उसका 8th एनुअल रिव्यू कॉन्फ्रेंस हुआ। ठीक है भाई। अच्छा, अब उसमें हुआ क्या समझते जाइएगा। तो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है उसके अंतर्गत जो फसल बीमा पोर्टल है, पूरा नाम है इसका राष्ट्रीय फसल बीमा पोर्टल। तो राष्ट्रीय फसल बीमा पोर्टल जो है उसका छत्तीसगढ़ का जो भुइयां पोर्टल है, जो हमारा भू अभिलेख का डेटाबेस पोर्टल है, ठीक है, लैंड रिकॉर्ड का जो डेटाबेस है भुइयां, उसके साथ क्या किया गया, एकीकरण किया गया। वो भी कैसे, तो डिजिटल तरीके से। तो बेसिकली हुआ क्या हमारे यहाँ पर, हमारे यहाँ इस वर्ष मतलब खरीफ 2022 से जो राष्ट्रीय फसल बीमा पोर्टल है और हमारा जो भुइयां पोर्टल है, दोनों को डिजिटली इंटीग्रेट या एकीकृत किया गया और ये बहुत कम समय में सफलतापूर्वक हो गया। और इसीलिए छत्तीसगढ़ को क्या दिया जा रहा है, एक ठो नेशनल अवार्ड दिया जा रहा है। ये अब तो मिल गया है, क्यों? क्योंकि 20 अक्टूबर की बात हो रही है और जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो आज तारीख कितना है, तो 29 अक्टूबर है आज। तो क्लियर है ये, ठीक। अच्छा, अब ये पुरस्कार मिला किसने या किसने दिया है, तो भारत सरकार का कृषि और कृषि कल्याण मंत्रालय जो है उसके द्वारा छत्तीसगढ़ को दिया गया। छत्तीसगढ़ की तरफ से इसे ग्रहण किसने किया या लिया किसने, तो ध्यान रखना विशेष सचिव एवं संचालक हैं कृषि विभाग छत्तीसगढ़ शासन डॉक्टर अय्याज फकीर तंबोली जी, और उनके साथ कौन थे? तो संयुक्त संचालक थे कृषि संचालनालय कृषि विभाग छत्तीसगढ़ के श्री बी के मिश्रा जी। तो बी के मिश्रा जी और अय्याज फकीर तंबोली जी, इन लोगों ने क्या किया? पुरस्कार ग्रहण किया। एक पॉइंट। सेकंड पॉइंट दिया किसने? तो किस कृषि और कृषि कल्याण मंत्रालय ने दिया। ठीक है। थर्ड क्यों दिया है? तो जो फसल बीमा पोर्टल है और हमारा जो भुइयां पोर्टल है, दोनों का क्या हुआ? एकीकरण, इंटीग्रेशन, वो भी डिजिटल तरीके से, एकदम कम समय में सफलतापूर्वक तरीके से, इसलिए इस अवार्ड को दिया गया। ठीक है। कहाँ मिला है? तो कोची, केरल। ठीक है। डेट पूछ लेगा तो 19 से 20 अक्टूबर। इतने क्वेश्चन सीधा सीधा प्री में बन सकते हैं। क्लियर है ये। एक चीज़ और ध्यान रखना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है इसकी शुरुआत कब से की गई है? तो ये क्वेश्चन पूछ चुका है पीएससी, तो ध्यान रखना खरीफ वर्ष 2016, खरीफ 2016 से प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है क्या किया गया, इसकी शुरुआत की गई। क्लियर है। तो इतने क्वेश्चन तो प्री में बन ही सकते हैं। मेंस में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के ऊपर 30 वर्ड्स में आप क्वेश्चन जो है इसको क्या करना, एक्सपेक्ट कर लेना। पूछ लेगा प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के ऊपर 30 वर्ड्स में क्या करिए, शॉर्ट नोट लिखिए, तो बताइएगा कब से शुरुआत हुआ, क्या ऑब्जेक्टिव है। तो जो प्रमुख फसलों हैं, प्रमुख फसलों बोलता हूँ, प्रमुख जो फसल है उन फसल का क्या करना, बीमा जो है इस योजना के माध्यम से किया जाता है ताकि किसानों को क्या मिले, एक तो फाइनेंशियल सिक्योरिटी मिले। और इस योजना को डिटेल में current affairs में ऑलरेडी मैं डिस्कस कर ही चुका हूं, तो मेरे हिसाब से आप लोग लिख लेंगे। क्लियर है। तो जितने पॉइंट 1 2 3 4 5 लिखा हूं इतने प्री के क्वेश्चंस बन सकते हैं। मेंस में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना जो है उसको 30 वर्ड्स में आप रेडी कर लेना। चलिए, विधानसभा उपाध्यक्ष श्री मनोज सिंह मंडावी जी हैं, इनका निधन हो गया। 16 अक्टूबर 2022 को इनका निधन हुआ, डेथ हो गई इनकी। ठीक है ये। अब बेसिकली छत्तीसगढ़ विधानसभा जो है इसके ये उपाध्यक्ष थे, इंग्लिश में क्या लो डेप्यूटी स्पीकर थे। ठीक है ये। अब ध्यान आपको ये रखना है कि इनका कॉन्स्टिट्यूएंसी मतलब निर्वाचन क्षेत्र कौन सा था, तो भानु प्रतापपुर विधानसभा इनका निर्वाचन क्षेत्र था। और 1998 में, 2013 में और 2018 में, मतलब 3 बार ये विधानसभा सदस्य, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली के रूप में क्या हुए थे, निर्वाचित हुए थे या इलेक्ट हुए थे। क्रम की बात करें तो यह छत्तीसगढ़ के छठवें क्रम, सिक्स्थ नंबर के क्या थे, विधानसभा उपाध्यक्ष थे। एक तो डाउट आप लोग के मन में आना चाहिए, डाउट ये है कि विधानसभा तो अभी पांचवी चल रही है और ये है छठवें या ये थे छठवें, तो इनसे पहले और कितने रहे होंगे, तो 5 लोग रहे होंगे। क्लियर है ये। तो आपको क्या करना है, इन पांचों के नाम को कमेंट बॉक्स में मेरे को कमेंट करके बताना है कि स्वर्गीय मंडावी जी से पहले और कौन-कौन डेप्यूटी स्पीकर रह चुका है छत्तीसगढ़ विधानसभा का। क्लियर है ये।
लास्ट में हुआ क्या, जब इनकी डेथ हो गई उसके बाद इनका जो गृहग्राम था, जिस गांव के ओरिजिनली थे ये, ठीक है, नथिया नवा गांव कांकेर, यहाँ पर इनको स्टेट ऑनर्स राजकीय सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी गई, इनका अंतिम संस्कार जो है वो किया गया। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से चूंकि करंट में है इसलिए इनका क्रम याद रखना, सिक्स्थ नंबर के थे, कब कब निर्वाचित हुए थे, तीन बार ये, और कहाँ से, भानु प्रतापपुर। एटलीस्ट ये जो तीन पॉइंट है ये प्री पॉइंट ऑफ व्यू से इनके बारे में इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं, राष्ट्रीय प्रभाकर केलकर पुरस्कार 2022। बेसिकली समर्पण सेवा संस्थान के द्वारा भोपाल में 18 अक्टूबर 2022 को क्या किया गया, तो जैविक खेती में नवाचार। जैविक खेती मतलब क्या हो गया, ऑर्गेनिक फार्मिंग में इनोवेशन के लिए जागरूकता, प्रयोग और प्रशिक्षण, प्रयोग मतलब एक्सपेरिमेंट और प्रशिक्षण मतलब ट्रेनिंग, इसमें उल्लेखनीय योगदान के लिए पुरस्कार दिया गया। कौन सा पुरस्कार था ये, तो ये था आपका प्रभाकर केलकर अवार्ड। अब मिला किसको, तो ध्यान रखना छत्तीसगढ़ में Raipur जिला जो है, सॉरी रायगढ़ जिला, Raipur बोल दिया मैं अभी, रायगढ़ जिला, कौन सा जिला, रायगढ़, वहाँ की श्रीमती उर्मिला सिदार को। तो छत्तीसगढ़ का जो रायगढ़ जिला है वहाँ की श्रीमती उर्मिला सिदार को ये जो अवार्ड है प्रभाकर केलकर अवार्ड वो मिला। उर्मिला जी कौन है, तो महिला कृषक हैं जो कि जैविक कृषि करती हैं, तो ऑर्गेनिक फार्मर हैं, फीमेल, कौन, उर्मिला सिदार जी। ठीक है भाई, अब इनको अवार्ड में मिला क्या, तो इक्कीस हज़ार रुपये नगद मिले, साथ में एक ठो सर्टिफिकेट मिला, प्रशस्ति प्रमाण पत्र, और एक स्मृति चिन्ह जो है वो मेमेंटो क्या किया गया, इनको भेंट किया गया। ये जो पूरा प्रोग्राम था इसमें मुख्य अतिथि कौन थे, तो श्री कैलाश चौधरी जो कि केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री हैं वो थे। तो कैलाश चौधरी जी थे केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री। पुरस्कार मिला कौन सा, प्रभाकर केलकर, किनको मिला, श्रीमती उर्मिला सिदार जी को मिला। कहाँ की है, तो रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट की है। क्यों मिला है, तो इन्होंने ऑर्गेनिक फार्मिंग में इनोवेशन किया है, ठीक है, एक्सपेरिमेंट ट्रेनिंग, इसमें बहुत उल्लेखनीय योगदान कंट्रीब्यूशन इनका रहा है, इसलिए इनको मिला है ये। इक्कीस हज़ार रुपये मिला, सर्टिफिकेट मिला, और क्या मिला है, तो एक ठो मेमेंटो। ठीक, अब देखिए सबसे पहले एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर क्वेश्चंस की बात करें तो पहला सीधा पूछेगा प्रभाकर केलकर पुरस्कार 2022 किनको, तो उर्मिला सिदार जी को। फर्स्ट कहाँ मिला, भोपाल। कब मिला, 18 अक्टूबर। उसके बाद पूछ सकता है किसके आयोजक कौन था करके सीधा, तो आयोजक में बता देना भाई समर्पण सेवा संस्थान करके। क्लियर। तो ये चार क्वेश्चन जो है जो कि बहुत ईजिली बन जाते हैं स्लाइड से, इनको आप प्री में क्या कर सकते हैं, रेडी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट, अब छत्तीसगढ़ जो है उसको फिर से नेशनल अवार्ड मिला है, तो समझते जाइएगा हुआ क्या। 19 से 21 अक्टूबर 2022 गुजरात में एक ठो शहर है जिसका नाम है क्या, राजकोट। वहां पर आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय, हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स का जो मिनिस्ट्री है भारत सरकार, इसकी ओर से इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव जो है इसका आयोजन किया गया। तो इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव का आयोजन राजकोट में हुआ, ठीक है। कब हुआ? तो 19 से 21 अक्टूबर, ठीक है भाई। अब इसमें क्या किया गया, प्रधानमंत्री आवास योजना 2021 अवार्ड्स के अंतर्गत छत्तीसगढ़ को दो ठो अवार्ड या दो पुरस्कार जो है वो मिले। क्लियर है? तो प्रधानमंत्री आवास योजना अवार्ड 2021 के अंतर्गत छत्तीसगढ़ को कितने मिले हैं? तो दो अवार्ड मिले हैं, ठीक है भाई। कौन कौन सा अवार्ड है तो ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ राज्य को बेस्ट कम्युनिटी ओरिएंटेड प्रोजेक्ट्स की श्रेणी में क्या किया गया है, एक ठो एक्सीलेंस अवार्ड, उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए क्या किया गया है, अवार्ड दिया गया, या एक्सीलेंस अवार्ड सीधा सीधा कह सकते हो। तो मैंने अभी तक क्या बताया है कि कॉन्क्लेव हुआ, राजकोट में हुआ, 19 से 21 अक्टूबर तक हुआ। प्रधानमंत्री आवास योजना 2021 का अवार्ड मिला। कितना अवार्ड मिला? तो दो अवार्ड मिला। पहला क्या है, तो कैटेगरी है best community oriented projects, Chhattisgarh राज्य को इसमें क्या मिला है, एक ठो एक्सीलेंस अवार्ड मिला है। और सेकंड, जो पाटन नगर पंचायत है उसको बेस्ट परफॉर्मिंग नगर पंचायत की श्रेणी में भारत में थर्ड प्लेस या तीसरा स्थान जो है उसको प्राप्त हुआ है। तो दो अवार्ड, एक तो छत्तीसगढ़ राज्य को बेस्ट कम्युनिटी ओरिएंटेड प्रोजेक्ट जो है उस श्रेणी में उत्कृष्ट, और उसके बाद नगर पंचायत पाटन जो है उसको बेस्ट परफॉर्मिंग नगर पंचायत की श्रेणी में पूरे भारत में थर्ड, अ, स्थान पर रहा या तीसरे पायदान पर रहा कह सकते हैं। थोड़ा सा दोनों अवार्ड के बारे में बता देता हूँ। तो कम्युनिटी ओरिएंटेड प्रोजेक्ट्स की अगर बात करें ना, तो ये जो प्रधानमंत्री आवास योजना है इसी के अंतर्गत मोर जमीन मोर मकान योजना चलती है। तो इस योजना के माध्यम से छत्तीसगढ़ के बहुत सारे अलग-अलग जगहों पर समाज का जो थोड़ा सा निम्न वर्ग है, जैसे मैं आपको राजनांदगांव की बात बताता हूं, तो राजनांदगांव में कुष्ठ रोगियों को क्या किया गया, 60 से अधिक उनको मकान बनाकर दिए गए। तो ऐसे परिवार जो कि कुष्ठ रोग से ग्रसित हैं उनको मकान दिया गया ताकि ये लोग एक नॉर्मल जो परिवार है उसके, अ, समक्ष या उसके बराबर में आकर क्या कर सके, अपना जीवन जो है उसको व्यतीत कर सकें। तो उनको सोसाइटी में एक अच्छा स्टेटस देने की क्या हो गई या कोशिश की गई। क्लियर है? तो यही था बेस्ट कम्युनिटी ओरिएंटेड प्रोजेक्ट्स, मतलब ऐसा जो प्रोजेक्ट जो कि क्या है, सामाजिक उत्थान से संबंधित हो।
क्लियर है? तो ऐसा किया गया कहाँ? राजनांदगांव। तो ऐसे और भी प्रयास छत्तीसगढ़ में किए गए हैं। मैंने राजनांदगांव का आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल बताया। तो सामाजिक उत्थान का भी काम इस योजना के भी माध्यम से किया गया, इसलिए छत्तीसगढ़ को कम्युनिटी ओरिएंटेड प्रोजेक्ट वाला जो कैटेगरी है उसमें एक्सीलेंस अवार्ड मिला। और पाटन नगर पंचायत की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर मोर ज़मीन मोर मकान जो योजना है इसके अंतर्गत जितने स्वीकृत आवास थे उसके विरुद्ध में बहुत ज़्यादा संख्या में क्या है, आवास कंप्लीट हो गए, पूर्ण किए गए और हितग्राही जो है, बेनिफिशरीज हैं, उनको उपलब्ध कराए गए। कैसे? बढ़िया सुंदर सुंदर आकर्षक आवास बनाकर। क्लियर है? और इसी कार्य के लिए बेस्ट परफॉर्मिंग नगर पंचायत की श्रेणी में पाटन जो है वो थर्ड प्लेस पर रहा, किसमें? इंडिया में। क्लियर है ये? तो इसको आपको इतनी चीज़ों को क्या करना है, ध्यान में रखना है। अगर सीधा सीधा क्वेश्चंस की बात करें तो क्या क्या क्वेश्चन आएगा? तो पूछेगा इंडियन अर्बन हाउसिंग कॉन्क्लेव कहाँ हुआ है? तो राजकोट में। कब हुआ है? 19 से 21 अक्टूबर। फिर पूछ लेगा प्रधानमंत्री आवास योजना 2021 में छत्तीसगढ़ को कितने अवार्ड मिले? दो। फिर पूछेगा बेस्ट कम्युनिटी ओरिएंटेड प्रोजेक्ट्स में छत्तीसगढ़ को कौन सा अवार्ड मिला है? तो <laughs> एक्सीलेंस अवार्ड थर्ड। ये एक क्वेश्चन हो गया। फिर अगला क्वेश्चन पूछ सकता है क्या कि नगर पंचायत पाटन जो है बेस्ट परफॉर्मिंग नगर पंचायत की श्रेणी में कौन से स्थान पर रहा? तो याद आपको क्या रखना है, थर्ड। क्लियर? तो इतने चीज़ों को आप इस स्लाइड से क्या करेंगे, याद रख लेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं, राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट है। कब से? तो एक से थर्ड नवंबर 2022। कहाँ? तो ये हो रहा है साइंस कॉलेज मैदान Raipur में। तो ध्यान आपको ये रखना है कि एक नवंबर 2022 को हमारे राज्य के गठन का कितना साल हो जाएगा, 22 साल, और हम लोग अपना तेईसवां स्थापना दिवस जो है इस दिन मनाएंगे। कौन सा स्थापना दिवस? राज्य स्थापना दिवस हम लोग मनाएंगे। और इसी क्रम में हुआ क्या, हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं श्री भूपेश बघेल जी, उन्होंने क्या किया है, छत्तीसगढ़ की जो आदिवासी संस्कृति है उसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान दिलाने के लिए, रिकग्निशन दिलाने के लिए तीसरी बार राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव जो है उसका आयोजन किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा? तो छत्तीसगढ़ में Raipur में किया जाएगा। अब ये जो महोत्सव होगा राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव, इसमें नौ अलग-अलग देश जो हैं उसके ट्राइबल आर्टिस्ट, जनजाति कलाकार लोग, और साथ ही हमारे देश भारत के अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश जो हैं उसके लगभग पंद्रह सौ से अधिक कलाकार क्या करेंगे, भाग लेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे। अब हो कहाँ रहा है? Raipur. तो सब के सब भाग लेंगे, आके प्रस्तुति देंगे कहाँ पे? Raipur में। और इस आयोजन में विदेश से कौन-कौन आ रहे हैं देखो, या कौन-कौन से देश से आ रहे हैं, तो मोजाम्बिक से, मंगोलिया से, टोंगो से, रशिया से, उसके बाद इंडोनेशिया से, मालदीव से, सर्बिया, न्यूजीलैंड, इजिप्ट, यहाँ से जनजाति कलाकार क्या करेंगे, आकर इस राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में हिस्सा लेंगे। तो ये तो हो गया न्यूज़ भाई। अब इसके बाद आपको ध्यान क्या रखना है, इसमें क्या-क्या क्वेश्चन आ सकता है। तो चलिए भाई, पहला क्वेश्चन कब से कब, तो 1 से 3 नवंबर। दूसरा क्वेश्चन कहाँ, तो Raipur, ठीक है। उसके बाद कौन से क्रम का है, तो थर्ड क्वेश्चन, तीसरा। तो ये तीन सीधा सीधा जो है वो क्वेश्चन तो आपको डायरेक्ट प्री में देखने को मिल सकते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा छोटे मोटे क्वेश्चंस और बन सकते हैं, बट एटलीस्ट इतना जो है आप लोग प्री के लिए क्या करना, ध्यान में रख लेना। चलिए अब आ जाते हैं इस अपनी जो कड़ी है उसके लास्ट स्लाइड पर। अब समझिएगा, हमारे राज्य में युवाओं को गुणवत्ता पूर्वक और रोजगार आधारित कौशल प्रशिक्षण देने के लिए एक ठो योजना चलती है। मतलब हमारे यहाँ जो यूथ है उनको क्वालिटी, गुणवत्ता युक्त मतलब क्वालिटी वाला, और रोजगार आधारित मतलब एम्प्लॉयमेंट ओरिएंटेड, निशुल्क मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट, कौशल प्रशिक्षण मतलब क्या किया जाता है, तो इनको ट्रेनिंग दिया जाता है। क्लियर है? किस योजना के अंतर्गत, तो मुख्यमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत दिया जाता है। ठीक है, और यही जो योजना है उसको राष्ट्रीय स्तर पर, नेशनल लेवल पर स्कॉच सिल्वर अवार्ड जो है वो मिला है। क्लियर है? तो मुख्यमंत्री कौशल विकास योजना जो राज्य में युवाओं को गुणवत्तापूर्वक और रोजगार आधारित निशुल्क कौशल प्रशिक्षण देती है, उसे राष्ट्रीय स्तर पर सिल्वर स्कॉच अवार्ड 2022 जो है वो मिला है। क्लियर है? अब ये जो योजना है <clears throat> थर्टी वर्ड्स में इसको प्रिपेयर कर लेना, सीधा मेंस में इस योजना को पूछ सकता है। ठीक है, तो स्किल ट्रेनिंग मिलता है इन लोग को कौशल विकास के लिए। ठीक, अच्छा, अब ध्यान रखना, इस योजना के अंतर्गत छत्तीसगढ़ में अब तक चार लाख अड़सठ हजार एक सौ चौरासी युवा या यूथ हैं, इनको प्रशिक्षण ट्रेनिंग जो है वो किया जा चुका है या दिया जा चुका है, जिसमें से लगभग दो लाख पचपन हजार छः सौ अठहत्तर जो युवा, इनको क्या मिल चुका है, नियोजन या एम्प्लॉयमेंट मिल चुका है। और लगभग अभी वर्तमान में सत्ताईस सौ छब्बीस टू सेवन टू सिक्स युवा जो है उनको प्रशिक्षण इस योजना के अंतर्गत मिल रहा है। क्लियर है? एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें तो सीधा आपका क्वेश्चन क्या बनेगा कि राष्ट्रीय स्तर का स्कॉच सिल्वर अवार्ड निम्न में से किस योजना को मिला है। तो ध्यान रखना योजना कौन सी है, मुख्यमंत्री कौशल विकास योजना। इसके लिए किसको मिला है, छत्तीसगढ़। ध्यान रखना, तो छत्तीसगढ़ को अवार्ड मिला, उसकी जो योजना है कौन सी, मुख्यमंत्री कौशल विकास योजना, उसको। क्लियर? चलिए, तो ये जो क्वेश्चन है ये बन सकता है प्री में या सीधा एक एमसीक्यू बन सकता है, प्री में आ सकता है। अब वीडियो को एंड करने से पहले क्या करते हैं, तो अपन सीधा सीधा क्वेश्चंस को देख लेते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जिसको आपको क्या करना है, कमेंट करके कमेंट बॉक्स में नीचे मुझे बताना है। पहला क्या है, राष्ट्रीय प्रभाकर केलकर पुरस्कार जो है किनको मिला है, ठीक है ये बात। अगला, छत्तीसगढ़ विधानसभा के उपाध्यक्ष मनोज सिंह मंडा-, मंडावी जी, स्वर्गीय मनोज सिंह मंडावी जी, उनका निर्वाचन क्षेत्र कौन सा, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा नवगठित 10 राजस्व अनुविभाग और 25 तहसील जो है उनका उद्घाटन कब किया गया। और लास्ट क्वेश्चन जो है, मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल की तरफ से राज्य सरकार के जो सलाहकार हैं श्री गौरव द्विवेदी, उन्होंने किस सुप्रसिद्ध अभिनेता को Raipur आने का न्योता दिया है? तो इसका आंसर मैं ही बता दे रहा हूँ, श्री अमिताभ बच्चन को दिए हैं और किसी को नहीं दिए हैं। क्लियर है? एक तो गलती मेरे दिख रहा है, गलती ये है कि ना नंबरिंग सीधा 2 से चालू हो रहा है, तो उस गलती मेरे से हो गया है, तो 2 3 4 5 करके क्वेश्चंस हो गए हैं, 1 2 3 4 होना चाहिए था, बट मैं समझता हूँ यार कि इतना गलती का आप लोग माफ़ कर देंगे। चलिए, तो इस वीडियो को रखते हैं यहीं तक और आप सभी से मिलूंगा मैं मेरे अगले वीडियो में। तब तक ले thank you and take care.